दोस्तों अगर आपको यी वीडियो पसंद आये तो वीडियो को लाइक करें और इस घंटे को बजाए और प्रेस करें हमादी वीडियो सबसे पहले देखने के लिए वागतां आप सभी का यूटूब चैनल में दोस्तों आज की इस वीडियो में आपको बताएंगे यूपी बूट एग्जाम 2021 से कब होगा यूपी बूट ने एग्जाम से संबोदित किया ये वड़ा वतलाब जानिये परक्षा को लेकर क्या है अपडेट जी हाँ इस वीडियो में आपको बताएंगे कि सरकार ने कौन से ने नियम लागो किये है यूपी बूट एग्जाम को लेकर तो आगे आपको फल डिटल के साथ बताएंगे तो सबसे पहले आप इस वीडियो को लाइक कीजिए सेर कीजिए और ऐसी वीडियो देखने के लिए चैनल को सबस्क्राइब करके नोटिफिकिसन बेल को अन कर लेजिए तो चलिए आपको बताते हैं यूपी बूट एग्जाम 2021 से कब होगा यूपी बूट परक्षा 2021 में परक्षा के संचालत की निगरानी करने के लिए सामाने दो के वज़ाए एक कमर में सिर्फ एक ही हो सकता है एंची की रिपोर्ट के अनुसार राज सिक्षा बिभाग ने कहा था कि ऐसा इसलिए किये जा रहा है कि करना काल की बज़े से कम फीवर वाले उम्मीदवार के लिए परक्षा हौल की संक्या बढ़ाई गई है के लिए सिक्षा को कमी है उन्होंने वताया कि सुर्या में एक बड़ा वदलाब किया गया है और राज सरकार दोरा अनुमती यूपी बोट इंटरमेडियेट और हाई स्कूल परक्षा केंदर अब किया गया है आपीसल बताते हैं की परसिये 2021 में यूपी बोट की परक्षा में परते केंदर में नियूतम 154 और अधिक्तम 800 चातर होंगे पिछले वर्स में एक परक्षा केंदर में 200 चातर थे इसी तरह पिरतेग छातर को 20 वर्ग फुट के बजाए 36 वर्ग फुट की जगा दी जाएगी जी हाँ यूपी बूट एक्जाम के मानने के अनुसार एक कमरा 500 वर्ग फिट में अधिक्तम 14 यह फिर 15 बच्चे बैठाने की बिवस्ता होगी पालन करते हुए दो चातर के बीच पिरतेग जगा होगी इस पिरकार 2020 में केंदर की संख्या 7,783 थी से बढ़कर 2021 में लगवग 14,000 हो जाने की संबाब ना है इसलिए इतनी वड़ी संख्या में फर्ग्चा केंदर के लिए सिख्चा की कमी हो सकती है बिचे इस रूप से हिंदी, अंगरेजियो, बिग्यान, समाजी, बिग्यान, बिग्यान यादी जैसे अनिवारी को लेकर लोग पर यह बिचे में पिरतेग व्यक्तिकूद में समस्या हो सकती है जिने वड़ी संक्या में चातर उपस्तित होंगी इस बात को द्यान में वक्त हुए, यूपी बोर्ड ने, इस बात